Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
बात तो सारी जितने भी संत हैं, चाहे वो एनआरआई संत हैं, चाहे वो इंडियन संत हैं। तो एनआरआई मतलब विदेशी हैं, भारत से बाहर, महाभारत से बाहर। संत यानी शांत यानी कि जो जानकार है सही मायने में, जो बोलेगा वो यही बोलेगा। सबको इकट्ठा रहना है, सबको समान रहना है, सबको बांट के खाना है, सबको कोई भूखा ना रहे, किसी पे अत्याचार नहीं करना है, कोई हिंसा नहीं करनी है, किसी की चोरी नहीं करनी है, व्यभिचार नहीं करना है। सारे दुनिया के संत यही बताते हैं। और दुनिया के जितने संत हैं वो कभी नहीं कहते कि कोई संत छोटा है या कोई संत बड़ा है या कोई संत झूठा है या कोई संत तेरा है या कोई संत मेरा है। और जैसे ही संत की आंख बंद हुई नहीं, वो व्यापारी आ जाते हैं, संत पे की जो प्रॉपर्टी है उस पर कब्जा कर लेते हैं, उसके घर मकान दुकान पर उसके ठेकेदार बन जाते हैं। और वहां लोग श्रद्धा से आते हैं और वो अपनी श्रद्धा प्रकट करने के लिए कुछ दे के जाते हैं, फिर वो परंपरा बन जाती है, फिर वहां पैसा आना शुरू हो जाता है। फिर संत की सारी बाड़ी वहीं खत्म हो जाती है जहां संत पैदा होता है। और कोई अगर बोले तो उसका गला काट देंगे, उसे मार देंगे, उसे छोड़ेंगे नहीं कहीं, उसे गुस्सा कर देंगे, उसके घर पत्थर फेंकवा देंगे, क्योंकि दुकानदारी खराब होती है ना, इसलिए कोई बोलता भी नहीं। फिर कोई नया संत आता है, फिर वो नया संत सही बात कहता है, सच्चे लोग वहां चले जाते हैं, फिर वो मर जाता है, फिर उसकी वाणी पे फिर व्यापारी आ जाते हैं, फिर नया संत आता है, फिर वो मर जाता है, फिर महान व्यापारी आ जाते हैं। बस वही काम चल रहा है, सच्चाई वही है, जितनी जल्दी समझ में आ जाए उतनी अच्छी। आज का जो दिन है, पंद्रह तारीख हमारी धम्मा डे होती है, धम्मा स्पेशल, एक और पंद्रह महीने की दो तारीख है। उस दिन हम धम्म के बारे में बात करते हैं। दरअसल हम तीन सौ पैंसठ दिन जो बात कर रहे हैं वो संविधान की और धम्म की बात कर रहे हैं। ये डे बेशक हमने बना दिया है कि सात तारीख को, छब्बीस तारीख को कॉन्स्टिट्यूशन डे होगा, संविधान का दिन होगा, और एक और पंद्रह को धम्मा डे होगा, मगर तीन सौ पैंसठ दिन हम यही बात कर रहे हैं कि धम्मा की बात और संविधान की बात, बुद्ध की बात या Ambedkar की बात या किसी भी संत महापुरुष की बात या हमारे अपने दुखों की बात, सारी बात एक ही है और सबका निवारण भी एक ही है, सॉल्यूशन भी एक ही है कि हमको इकट्ठा होना है। इसके बिना कोई परिणाम आने वाला नहीं है। यही एक रास्ता है। इसको जैसे चाहे वैसे हम बता दें, इसको जैसे चाहे वैसे अप्लाई कर लें, और जितनी जल्दी इस पर काम शुरू हो जाएगा या जितनी जल्दी काम तेज हो जाएगा, उतनी जल्दी ही हमारे दुख दलद्दर दूर हो जाएंगे।
कुछ कहानियाँ जब कोई संत आता है और संत बहुत ज़्यादा बढ़िया बात बताता है तो उसकी प्रचार करने के लिए, उसको चमत्कारिक बनाने के लिए उसमें मिर्च मसाला छौंक लगाया जाता है। जो व्यापारी लोग हैं वो उसमें मिर्च मसाला छौंक लगाते हैं, कहानी को तोड़ मरोड़ के मज़ेदार बनाते हैं, रसीली बनाते हैं। ये सबके साथ होता है। ऐसा ही बुद्ध के साथ भी हुआ। बुद्ध ने तो खैर चेता दिया था, बता दिया था, और जितने भी संत हैं वो बता के जाते हैं सारे इशारों में या क्लियर बोल के भी जाते हैं। बुद्ध ने तो बिल्कुल स्पष्ट बताया था कि कुछ भी हो सकता है, इसलिए उन्होंने ये बताया कि जो कालाम लोग थे, कालामों को बताया था कि अगर उन्होंने पूछा था कि यहाँ अलग अलग तरह के लोग आते हैं अलग अलग मतों के लोग आते हैं अलग अलग तरह की बातें बताते हैं, हम किस बात पे यकीन करें, किस बात पे हम चलें, किस बात को सच मानें। अब आप आए हो सिद्धार्थ गौतम यानी बुद्ध आप आए हो तो हम आपकी बात पे भी यकीन क्यों करें? पहले भी लोग आए हैं, उनकी बात पे यकीन क्यों करें और कौन सी बात पे करें? तो बुद्ध ने वो जो सूत्र बताया था, वो सूत्र बाबा साहब ने प्रियम्बल में डाला हुआ है। जो सूत्र बताया, यानी कि जो सूत्र बताया, जो उन्होंने बात बताई चेक करने की, वो बड़ी गहन बात बताई कि जो बात कोई भी संत करे, या मैं करूँ, या कहीं लिखी मिले, या पढ़ी मिले, या किसी के नाम से मिले, या जैसी मिले, उसकी कसौटी कसो उसे उसे पहले चेक करो कि वो बात क्या हमारे लिए ठीक है, हमारे परिवार के लिए ठीक है, हमारे रिश्तेदारों के लिए ठीक है, हमारे मोहल्ले के लिए ठीक है, हमारे शहर के लिए, गाँव के लिए, कस्बे के लिए ठीक है, हमारे राज्य के लिए ठीक है, हमारे देश के लिए ठीक है और दुनिया के लिए ठीक है। अगर सबके लिए वो ठीक है तो वो बात ठीक है, सबके फायदे की है तो वो बात ठीक है, और इनमें से अगर किसी के लिए भी फायदे की नहीं है तो वो बात गलत है। और प्रियम्बल में भी वही बात बाबा साहब ने डाली थी कि कोई भी नया कानून अगर बनता है और वो कानून प्रियम्बल के हिसाब से ठीक बैठता है तो वो कानून ठीक है, और अगर वो प्रियम्बल के हिसाब से फिट नहीं बैठता है जो प्रियम्बल में दिया हुआ है, तो वो कानून खराब है, देश के लिए कानून कर खराब कानून है, वो प्रियम्बल बताता है। बुद्ध की बातों को खूब बदला, खूब तोड़ा और त्रिपिटक के अंदर खूब सारी खिचड़ी पका रखी है। इतना ज्यादा उसको मिक्स किया हुआ है, इतना ज्यादा बदला हुआ है कि उसमें छांटने में पसीने आ जाते हैं। क्या छांटें इसमें से, क्या निकालें, क्या छोड़ें, क्या नहीं। छोटी छोटी बातों पे भी अगर आप ध्यान दोगे, क्योंकि सोचना बहुत पड़ता है इसके लिए, और सोचने का कोई पैसा तो है नहीं। आराम से खाना खा के कुर्सी पे बैठ जाइए, आँखें बंद करिए और सोचना शुरू कीजिए कि ये जो बुद्ध की कहानी हमको सुनाई जाती है बचपन से, कि वो अपने महल से एक लड़का निकला, वो रथ में बैठा, रथ का जो रथ हारा था, जो रथ चलाने वाला था, <clears throat> वो उसको लेके जो कपिल बत्थु है उसके अंदर घूम रहा है और वहाँ पर उसने एक व्यक्ति को देखा जो खांस रहा है, बीमार है। उसने पूछा अपने रथ वाले से कि जरा रथ रोको और बताओ कि ये जो व्यक्ति है ये खांस रहा है, इतना दुर्बल, उतना कमज़ोर क्यों है? तो वो कहता है कि महाराज ये तो बीमार है, इसको बीमारी का कष्ट है, ये बीमार है इसलिए ये दुख में है। फिर वो रथवाना आगे बढ़ा तो उसे एक और दिखाई दिया, उसे दिखाई दिया कि एक व्यक्ति है जो बूढ़ा है, लकड़ी लेके चढ़ रहा है। तो वो पूछा कि ये क्यों कमर झुका के चल रहा है, क्या हो गया इसको? तो कहता है रथवान, महाराज ये राजकुमार, ये जो व्यक्ति है ये बूढ़ा गया है, अब इसकी उम्र पूरी हो गई है, पक गया है, ये जैसे आम पकता है ये टपकने वाला है, मरने वाला है। आगे जब वो गया रथ लेके तो फिर उसे एक और वो दिखाई दिया <clears throat> व्यक्ति जिसको चार आदमी लेके जा रहे थे और पीछे कुछ आदमी चल रहे थे। उसने पूछा ये रथवान से कि ये क्या है? उसने कहा जी ये मर गया है, ये इसको लेके जा रहे हैं। तो मर क्यों गया? जी मरना भी दुख है। आगे फिर गया तो उसे एक साधु टाइप का मांगने वाला आदमी मिला जो जिसने जटा वटा रख रखी थी, नंगा था, जिसको परिव्राजक बोलते हैं। तो उसने पूछा ये कौन है? कह रहा जी ये साधु है, ये मांग के खाता है और दुनिया को उपदेश देता है। तो ये चार तरह की उसने चीजें देखी और उनका मन वीतरागी हो गया, वैराग में चला गया, मन दुनिया से हट गया, दुनिया के कामकाज से हट गया और वो सोच में पड़ गए। ऐसा कहानी सुनाया जाता है बचपन से। ये कहानी पूरे त्रिपिटक में कहीं नहीं मिलती, कहीं ढूंढ लो आप, आपको कहीं नहीं मिलेगी। कोई नहीं बता सकता ये कहानी कहाँ से आई, कहानी इसका रचयिता कौन है, इसका लिखने वाला कौन है, इसका राइटर कौन है, किसी को नहीं पता कि किसने लिखी, किसने हमारे दिमाग में डाली, किसने पढ़ाई। पर सोचना चाहिए हमको कि जब बाबा साहब Ambedkar लिखते हैं कि 11 साल का जो लड़का है सिद्धार्थ गौतम, वो अपने खेत में जम्बू जो रुख है यानी कि जामुन का जो पेड़ है उसके नीचे बैठा हुआ है और उसके नीचे बैठ के ध्यान में लगा हुआ है और वप मंगल उत्सव है। वप माने होता है बीज बोना, मंगल माने होता है अच्छा और उत्सव माने होता है उसका कार्यक्रम। यानी कि जो बीज बोने का उत्सव चल रहा है, सारे खेतों में धान बोया जा रहा है, हल चल रहे हैं और वो अपने खेत पे है। कहाँ जाएगा जब सारे के सारे घर वाले खेत पर हैं तो जाएगा कहाँ? तो वहाँ वो ध्यान लगाते हैं, बाबा साहब लिखते हैं। और वप मंगल उत्सव में पुराना उत्सव है, तो वहाँ जब बीज बोया जा, जा रहा है तो खेत में सब तरह के लोग हैं। तो क्या ऐसा हो सकता है कि उस खेत में सारे नौजवान नौजवान ही हों?
क्या ऐसा हो सकता है कि उस खेत में जाते समय, आते समय कोई बूढ़ा ही ना मिला हो सिद्धार्थ गौतम को? क्या ऐसा हो सकता है कि उन्होंने अपने जीवन में जो खेत में हल चला रहा है ग्यारह साल की उम्र में, कोई मरता हुआ देखा ही ना हो, या उसको पता ही ना हो कि मृत्यु क्या होती है? क्या उसके घर में या आसपास दोस्तों में कभी कोई बीमारी नहीं पड़ा होगा जो उसने बीमार पहली बार व्यक्ति देखा? इतने सारे मांगने वाले आते हैं, उस समय बड़े मत हुआ करते थे, क्या उसने पहली बार ऐसे आदमी को देखा जो मांग के खाता है, जो साधु है, जो जिसने चटर रख रखी है? और वहाँ महल नहीं है और शाक्य जो कपिल वस्तु का जो राज्य है उसके अंदर कहीं कोई राजा नहीं है, राजा तो पसंद ही है, और वहाँ समण संघ चलता है और संघ में कोई राजा नहीं होता तो वो कायकर राजकुमार है। फिर कहानी आगे चलती है, कहते हैं जी कि जब बैराग हो गया तो उनके जो महाराज शुद्धोधन थे, शुद्धोधन बोलते हैं, नाम बदल दिया है, वैसे शुद्धोधन होता है। तो महाराज शुद्धोधन को बड़ी चिंता हुई, उनको भविष्यवाणी याद याद आई कि ये बैरागी हो जाएगा, तो उन्होंने तीन महल बनवाए और वो तीन महलों में औरतें भर भर के और शराब भर भर के पहुंचाई और पूरे गाने बजाने के रस रांग के सामान पहुंचाए। और वहाँ सिद्धार्थ गौतम एक दिन एक महल में, दूसरे दिन दूसरे महल में, तीसरे दिन, जबकि सिद्धार्थ गौतम शादीशुदा हैं। और उसके बाद वहाँ रंगरलियाँ मना रहे हैं और सुबह को उन औरतों को देखते हैं और औरत देख के उनके वैराग पैदा होता है। राजा की युक्ति काम नहीं आती कि काय का राजा है भैया, वो किसान है, खेती है। बाबा साहब लिखते हैं खेत चल रहा है, खेत में है और समण संघ के अंदर पनिशमेंट मिली हुई है, समण संघ ने पनिशमेंट दी है। राजा शुद्धोधन को जो बताते हैं वो एक खेती व्यक्ति है, अगर राजा होता तो पनिशमेंट मिलती क्या? अगर शुद्धोधन राजा होते तो गला ना काट देते कि मेरे बेटे को पनिशमेंट दिया, कौन होते हो तुम, पनिशमेंट तो मैं दूँगा, मैं मैं राजा हूँ। तो जब समण संघ सिद्धार्थ गौतम को पनिशमेंट देता है, उनको बाहर जाने के लिए कहता है, तो काय के शुद्धोधन राजा, इसका मतलब खेतियाँ हैं, राजा कोई और है जिसका जिक्र आता है कि पसंदी को पता ना चल जाए वो शुद्धोधन का दोस्त है। ये बातें इतनी छोटी छोटी गहराई में मिक्स की हुई हैं कि एक हंस है और हंस उड़ रहा है और देवदत्त ने तीर मारा और तीर मार के हंस नीचे टपक गया फिर भी जिंदा है, मतलब ऊपर से गिरा है पक्षी फिर भी जिंदा है और तीर लगा है फिर भी जिंदा है, और फिर उसकी मरहम पट्टी करी और वो बच गया और वो सिद्धार्थ गौतम के पास गया, देवदत्त के पास नहीं गया और राजा उसका फैसला कर रहे हैं, भाई काय का राजा है, कौन सा राजा है, वह शुद्धोधन के बेटे को सजा हो रही है और लोग कह रहे हैं वो राजा है, राजा है। तो ये झूठी झूठी कहानियाँ हमारे दिमाग में डाली गई हैं ताकि हम ये ना कह सकें कि एक किसान का बेटा, एक खेतीय बेटा इतना ऊँचा गुरु बना है। क्योंकि अगर किसान का बेटा गुरु बना है और विश्व गुरु बना है तो सारे किसानों का रुझान तो उधर चला जाएगा ना, फिर तो कोई भी किसान का बेटा, कोई भी मजदूर का बेटा उस विद्या पे चल के विश्व गुरु बन सकता है। तो विश्व गुरु कोई और ना बन जाए, कहानी बदल देते हैं, राजकाज दिखा देते हैं, महाराजा दिखा देते हैं, राजकुमार दिखा देते हैं। कोई कहने वाला नहीं है, कोई सुनने वाला नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है, और हमारे लोग रटे जा रहे हैं। और आजकल तो गवैया आ गए हैं जो इतनी इतनी बड़ी बड़ी बातें उसमें करते हैं। इतनी सारी मिक्सिंग है, इतना सारा साहित्य खराब किया गया है कि आप छांटते छांटते परेशान हो जाओगे, मगर करना पड़ेगा। क्यों करेगा कौन? करोगे आप ही करोगे, और कौन करेगा? कोई करने के लिए कोई आने वाला तो है नहीं।
इसलिए अगर आप ध्यान से देखोगे कि बुद्ध कर क्या रहे हैं और सिद्धार्थ गौतम क्या कर रहे हैं, क्योंकि उनको जो लगन लगी है, किसी भी व्यक्ति को ये जानने की लगन रहती है, क्यूरियोसिटी रहती है कि ये चीजें कैसे काम करती हैं, तो बचपन से होती हैं। और सिद्धार्थ गौतम के अंदर भी बचपन से थी, तो बहुत सारे सवाल जवाब उन्होंने पूछे होंगे लोगों से, अपने घर में ही पूछे होंगे, ये कैसे होता है, वो कैसे होता है, ये चीज कैसे होती है, वो, वो, वो चीज कैसे होती है। सवालों को जितने जवाब मिले मिले, बाकी ढूँढने के लिए बाहर चले गए। मगर ये बात बाबा साहब जो लिखते हैं, ये बात सच है कि उनके पास एक टर्निंग पॉइंट आया। टर्निंग पॉइंट तब आया जब उनको सजा मिली। सिद्धार्थ गौतम को जब सजा हुई तो वो टर्निंग पॉइंट था। सिद्धार्थ गौतम जब झगड़े में मना कर दिया कि मैं लड़ूँगा नहीं, तो उनको समण संघ ने सजा दी और सजा छोड़ने के बाद उनको घर छोड़ना पड़ा। और घर छोड़ने के लिए बाकायदा सबकी इजाजत लेकर उन्होंने घर छोड़ा और घर छोड़ने के साथ उनके एक घोड़ा भी दिया गया और उनके साथ में जेवर वगैरह भी दिए गए। और वो घोड़ा लेके जब आगे बढ़े तो उन्होंने घोड़े को जेवर को वापस भेज दिया। ये बाबा साहब लिखते हैं और ये बात सच भी है, कोई आदमी घर छोड़ेगा तो कितने दिन जेवर रखेगा, कितने दिन घोड़ा रखेगा। और वो आसपास ही रहते हैं तो बा-, बाकायदा उनकी खबर मिलती रहती है, क्योंकि एक जिक्र आता है जिसमें वो ये कहते हैं जो शुद्धोधन है कि भाई जब बाद में बुद्ध आते हैं मिलने के लिए और बुद्ध बनने के बाद जब सिद्धार्थ गौतम आते हैं तो जब वो कच्चाना से मिलते हैं, कच्चाना यानी उनकी जो पत्नी है जिसको यशोधरा बोलते हैं, तो कच्चाना से जब मिलते हैं तो तब शुद्धोधन कहते हैं कि बुद्ध ये जो कच्चाना है, जब आप पता चला कि आपने बाल कटवा दिए हैं तो इसने बाल कटवा दिए, जब आपने खाना खाना छोड़ दिया तो इसने खाना खाना छोड़ दिया, जो काम आप करते गए वो काम ये करती गई। इसका मतलब ये है कि कच्चाना को और शुद्धोधन को पता रहता था कि अभी सिद्धार्थ गौतम क्या कर रहे हैं, उनकी खबर आती रहती थी क्योंकि आसपास सारी चीजें चलती थी। तो कोई ऐसा नहीं है कि शुद्धोधन चले गए हों तो घर में खबर नहीं आती है। ये वो कॉमन सी बातें हैं, छोटी-छोटी बातें हैं जो हमको पता होनी चाहिए, क्योंकि बुद्ध का टर्निंग पॉइंट तब था जब उनको सजा मिली और सजा मिलने के बाद जब वो चले गए तब उन्होंने दुख का कारण और दुख का सारा निवारण ढूंढा, क्योंकि उनके पास टाइम था और वो बचपन से उनकी जिज्ञासा थी, उनको ढूंढना था और उन्होंने ढूंढा। ऐसा ही टर्निंग पॉइंट आता है बाबा साहब Ambedkar की जिंदगी में। बाबा साहब Ambedkar जब पिटाई खाते हैं बड़ोदरा के अंदर और उनकी खूब सामान फेंका जाता है, उनको गालियां मिलती हैं और उनको रेल में आना होता है, तो वो सोचते हैं कि अब मेरे को क्या करना है जीवन में। और ऐसा ही टर्निंग पॉइंट आता है ज्योतिबा फुले की जिंदगी में, जब उनको बारात में पीटा जाता है और बारात में मारा जाता है। और फिर जब वो ढूंढते ढूंढते जाते हैं कि मुझे शिवाजी के जो समाधि है वहां जाके सोच के तो कुछ और जाते हैं, मगर उनका जो संकल्प है वो बड़ा हो जाता है। तो ये टर्निंग पॉइंट रहे। ऐसा ही टर्निंग पॉइंट आता है गांधी की जिंदगी में, जब गांधी का सामान निकालकर साउथ अफ्रीका में ट्रेन से फेंका और उसको ब्लैक इंडियन कह के गाली बकी गई, ब्लैक डॉग कह के गाली बकी गई। तो गांधी का टर्निंग पॉइंट आया, तो गांधी ने भी कमर कस ली कि अंग्रेजों से लड़ना है।
तो ये टर्निंग पॉइंट जो आते हैं ये एकल मनुष्य के जीवन में आते हैं, यानी कि एक व्यक्ति जब कुछ कहीं कुछ उसके साथ दुर्घटना घटना घटती है तब टर्निंग पॉइंट आता है और उसका जीवन और उद्देश्य बदलता है। जितने भी भारत में समण संघ के मिशनरी हैं या जो काम कर रहे हैं, जो यहाँ 303 लोग हैं, उनकी भी लाइफ का कहीं ना कहीं कोई ना कोई टर्निंग पॉइंट रहता है। कहीं गाली खाई है, कहीं अपमान सहा है, कहीं नुकसान हुआ है, कहीं बच्चे कुछ कहा है, कहीं बार बार अपमान हो रहा है, कहीं इज्जत नहीं हो रही है, कहीं उसकी वैल्यू नहीं हो रही है। ये समाज में जब बाहर जाते हैं, ऐसे लाखों लोग हैं जिनके साथ में घटनाएं घट रही हैं। इसलिए ये जो मूवमेंट चल रही है, ये मूवमेंट लगातार चल रही है क्योंकि सब लोगों का टर्निंग पॉइंट है। मगर समण संघ का टर्निंग पॉइंट नहीं होता। समण संघ इसलिए नहीं बनता कि कोई घटना पर आधारित है, क्योंकि ये व्यक्तियों के जीवन की घटनाएं हैं जो व्यक्ति को बदलती हैं। मगर संघ के जीवन की घटना कोई बदलने के लिए नहीं होती। संघ कभी नहीं बदलता, संघ का कभी टर्निंग पॉइंट नहीं आता, क्योंकि संघ जो होता है वो अजर और अमर होता है। जब तक दो समण रहेंगे समण संघ रहेगा। इसलिए समण संघ स्मूथ चलता है, इसलिए समण संघ कभी बदलता नहीं, इसलिए समण संघ कभी बदलेगा नहीं। ये समण संघ की खास बात है, क्योंकि समण संघ व्यक्ति आधारित नहीं है, एक व्यक्ति के पीछे नहीं है, दो व्यक्ति के पीछे नहीं है, समण संघ संघ के पीछे है और संघ स्मूथ चलता है। संघ में लोग आते हैं, जाते हैं, टर्निंग पॉइंट होते हैं, बदलते हैं, इधर जाते हैं, उधर जाते हैं। इसलिए संघ की मान्यता बिल्कुल हिमालय से भी ज्यादा अटल है। हिमालय अपनी अटलता को छोड़ सकता है, हिमालय झुक सकता है, हिमालय खत्म हो सकता है, मगर समण संघ खत्म नहीं हो सकता जब तक दो समण संघ रहे, दो व्यक्ति रहेंगे पूरी दुनिया में समण के तब तक। ये सिद्धांत हमारा सिद्धांत है और इस सिद्धांत के सबसे जबरदस्त नियम बुद्ध ने बनाए। एक पार्ट जो अभी आपने जो बहन जी सरोजिनी लवानी से सुना, वो हमारा व्यक्तिगत जीवन को आधारित करने का है, यानी कि धम्म का एक हिस्सा है कि हम अपने व्यक्तिगत जीवन को ठीक करें। धम्म में वो हिस्सा अधिकतर बताया जाता है। एक धम्म का हिस्सा और भी है जो बड़ा क्रांतिकारी है। पूरी दुनिया के अंदर बहुत सारी सेनाएं हैं। अभी यूक्रेन में युद्ध होने वाला है, युद्ध की घोषणा होने वाली है, जैसा कि खबरें आ रही हैं कि रसिया का और यूक्रेन का युद्ध होगा और तीस देश नाटो के और भी उसमें जाएंगे। होगा या नहीं होगा अलग बात है, उनकी संधि होगी क्या होगी, मगर अभी माहौल ऐसा ही है। वो जितनी भी सेनाएं हैं वो सारी डिसिप्लिन सेना है, उनके अंदर सबके अंदर अनुशासन बहुत है। यस सर और नो सर, यानी जो कमांड इज कमांड, जो कह दिया सो कह दिया, वो करना पड़ेगा चाहे कुछ हो जाए। कि दुनिया की जो सबसे खतरनाक सेना जो अपने आप को कहती है, उससे भी ज्यादा खतरनाक सेना बुद्ध की थी। बुद्ध की सेना के डिसिप्लिन इतने जबरदस्त थे और इतनी कड़ी सजाएं थी उन भिक्षुओं की कि उनको अपना घर छोड़ना पड़ता था। दुनिया की किसी सेना को घर छोड़ना नहीं पड़ता, वो दो महीने छुट्टी लेकर अपने घर जाते हैं और इमरजेंसी में जा सकते हैं। मगर बुद्ध की सेना में एक बार आ गया तो उसे घर छोड़ के आएगा, और घर छोड़ने का नियम पहला है।
और 227 मर्दों को, यानी जो नर हैं, 227 नियम मानने पड़ेंगे उस सेना में दाखिल होने के लिए, और महिलाओं को 311 नियम मानने पड़ेंगे। और तनख्वाह में एक रुपया नहीं मिलेगा भाई, एक पैसा नहीं मिलेगा तनख्वाह में। जो दुनिया की सेना है उनको पैसा मिलता है, उनको पेंशन मिलती है, मगर बुद्ध की पचास हजार सेना के सिपाहियों को नाम तक नहीं मिला। नाम भी बदल देते थे उनका, नाम भी नहीं उनका होता नहीं था। कपड़े सबके एक से और सबके सर गंजे, और सारे के सारे अपने काम पे दिन रात 24 घंटे, 8 घंटे की ड्यूटी नहीं होती थी, 24 घंटे की ड्यूटी। और खाने के लिए एक टाइम मिलेगा। दुनिया में जब सेना चलती है तो अपने रसोईया साथ लेके चलती है, अपना खाना साथ लेके चलती है, उनकी रसद पीछे से आती है। यहाँ जब ट्रेनिंग होती थी बुद्ध के यहाँ, तो कहते थे कि कोई अगर तुम्हें सामने से मारेगा तो क्या करोगे? तो कहते मारेंगे तो उसका धन्यवाद करेंगे कि तुमने हमें मारा, जान से नहीं मारा। ये कमाल का डिसिप्लिन और ये कमाल की सेना, ये इतनी बड़ी डिसिप्लिन सेना, उसके दम पे महाभारत बना, उसके दम पर ashok जैसे हमारे समण लोगों ने राज किया, उसके दम पर हम जीवित हुए, उसके दम पर हम आज तक जीवित हैं। वो है समण संघ, दुनिया का सबसे खतरनाक और सबसे बढ़िया और सबसे करुणामयी डिसिप्लिन के मामले में। इससे बेहतर कोई डिसिप्लिन दुनिया में है नहीं जो बुद्ध के अनुशासन और बुद्ध के शासन में रहा। इसलिए समण संघ वाले लोग जब यहाँ छोटे-छोटे नियम आते हैं तो अभी उछल जाते हैं। सात प्रकार के तो दंड हैं, अभी तो दंडों का नाम ही नहीं आ रहा आपके पास में। सात प्रकार के तो दंड हैं और सात प्रकार के अधिकरण सम्मत हैं। अधिकरण सम्मत मतलब वाद विवाद के तरीके हैं। यानी वो जो नियम बनाए थे उन्होंने अपने सेना के नियम, उसमें सारे नियम थे कि अगर उनमें आपस में झगड़ा होता है या बाहर झगड़ा होता, होता है तो उसको कैसे न्यायालय कैसे उसको सेटल करेगा, और जो कोई नियम तोड़ेगा तो उसका दंड कैसे होता। सेनाओं को मिलता ना कोर्ट मार्शल, तो कोर्ट मार्शल सेनाओं को होता है, वो कोर्ट मार्शल बुद्ध ने सिखाया है। हर पंद्रहवें दिन कोर्ट मार्शल होता था, जिसको उपोसथ बोला करते थे। हर व्यक्ति को खुद ही निदान करना पड़ता था। निदान मतलब कन्फेशन करना पड़ता था। क्या कन्फेशन करना पड़ता था कि कितना बड़ा पाप किया है, उसको पहले कन्फेस करेगा, यानी कोई नहीं पूछेगा, उसको खुद बताना पड़ेगा। और बताया करते थे सिपाही, हर पंद्रहवें दिन वहां कोर्ट मार्शल लगता था और बताते थे कि हमसे ये गलती हुई, हमसे ये गलती हुई, और उसका दंड मिलता था। और दंड नियम सबके लिए एक था, किसी को छूट नहीं। तब जाके कहीं कोई क्रांति होती है। ये नियम दुनिया ने हमसे लिए और ये नियम दुनिया ने लेके कामयाब हो गई। और आज जिन्होंने हमारी ऐसी हालत कर दी वो इन नियमों को अप्लाई करते हैं, इन नियमों को चलाते हैं। दिल मजबूत कर लो भाई, आप बुद्ध के उस सेना के सिपाही के वंशज हो। वो जो संघ की जो सेना है, क्योंकि सैन्य शब्द बाद में आया है, सैन्य शब्द आता है बाज से, बाज झपट्टा मारता है और पंजा मार के ले जाता है, उसको सैन्य बोलते हैं। उस सैन्य से सेना बना है।
जो सैन्य बिंबिसार हैं या जो सैन्य करके लोग आते हैं, जिनको सैन्य बोलते हैं, वहीं से निकले हुए हैं सारे। वो हमारी विरासत है, वो हमारा सब कुछ है। इतना बड़ा डिसिप्लिन हमारे पास लोग थे, आज भी थाईलैंड में उसकी प्रैक्टिस करते हैं लोग, भारत में हम नहीं कर रहे हैं। वहाँ कोई कष्ट नहीं है थाईलैंड में, फिर भी वहाँ सारे सारे लोग प्रैक्टिस करते हैं और यहाँ कष्ट है, यहाँ करते नहीं। और थोड़ा सा जरा बता दो, थोड़ा सा जरा नियम समझा दो, थोड़ा सा जरा थोड़ी सी रस्सी जरा टाइट कर दो तो ऐसे रूठ जाते हैं जैसे घर में जीजा जी रूठ जाते हैं। और बात करते हैं कि हम क्रांति करेंगे, परिवर्तन करेंगे। अरे भैया, क्रांति परिवर्तन ऐसे नहीं होती जीजा की तरह रूठने से। क्रांति परिवर्तन तो वैसे होता है जैसे बुद्ध ने संघ के डिसिप्लिन को, नियम को चलाया और अपने आप को गलाया और अपने जैसे पचास हज़ार लोगों को इकट्ठा करके काम चलाया, तब हमारे बच्चे बचे हैं। इसलिए ये नियम बहुत बढ़िया नियम है। इन नियमों पर धीरे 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 आप चलेंगे, आगे बढ़ेंगे, तेज़ी से बढ़ेंगे तो तेज़ी से जीत जाएँगे और तेज़ी से नहीं बढ़ेंगे तो धीरे धीरे बढ़ेंगे तो फिर आगे नहीं बढ़ पाएँगे। तो धम्म को अगर मानते हैं तो धम्म की सारी चीज़ें मानते माननी पड़ेंगी। खाली करुणा और मुदिता और भाईचारा ये नहीं मानना पड़ेगा। करुणा है, मुदिता है, उपेक्षा है, ये चीज़ों से काम नहीं चलेगा। उस डिसिप्लिन से भी काम चलेगा जो 311 महिलाओं के लिए हैं और 227 पुरुषों के लिए हैं। और अगर आज बुद्ध होते तो कुछ और भी बढ़ा देते। और वही नियम समण संघ में एक एक करके लाए जा रहे हैं और एक एक करके आ रहे हैं। इसलिए आप ये मान के चलिए कि जैसे जैसे हम नियमों पर चलेंगे, जैसे जैसे विनय पर चलेंगे, वैसे वैसे हम जीतते चले जाएँगे। हमारे जीतने की शर्त हमारे नियम और हमारा डिसिप्लिन है। हमारे जीतने की शर्त हमारा मेहनत करना है और सारी मेहनत इकट्ठे होने के लिए है और इकट्ठे होने के नियम है। ऐसे इकट्ठा ना होता कोई, ऐसे कहीं नहीं इकट्ठे होते। यूँ कोई ढोल बजाए, तमाशे बजाए और एक लाख, दो लाख, पाँच लाख की भीड़ एक दिन इकट्ठी कर ले, उससे अगर क्रांति होनी होती तो अब तक पाँच सौ बार होती। इतने बड़े बड़े सम्मेलन हमारे होते हैं, इवेंट वाले, हमारे जो नेता हैं वो दो दो चार चार पाँच पाँच की भीड़, लाख की भीड़ ऐसे ही इकट्ठा कर लेते हैं, मगर इनडिसिप्लिन है, डिसिप्लिन नहीं है। आप उस भीड़ को कहो खड़े हो जाओ, वो खड़े नहीं हो सकते। आप उस भीड़ को कहो बैठ जाओ, वो बैठ नहीं सकते। आप उस भीड़ को कहो चुप हो जाओ, वो चुप नहीं हो सकते। आप उस भीड़ को कहो कि अब यहाँ से लाइन बना के जाना, वो लाइन बना के नहीं जा सकते। इसका मतलब वो ऑर्डर में नहीं है, इसका मतलब वो सेना नहीं है, इसका मतलब सिपाही नहीं है, इसका मतलब भिक्खु नहीं है वो। और सेना और सिपाही और में अगर डिसिप्लिन ना हो तो भीड़ होती है और भीड़ उल्टे काम भी कर देती है। भीड़ को कहो कि राइट में जाना है तो वो लेफ़्ट में भाग जाएगी और उनको कहो सीधे जाना है तो उल्टी भी आ सकती है, क्योंकि भीड़ तो भीड़ होती है, भीड़ का तंत्र है। भीड़ में अगर किसी ने एक सांप फेंक दिया तो सारी भीड़ तितर बितर हो जाएगी, एक हल्की सी पटाखे की आवाज़ होगी तो सारे भग जाएँगे। मगर सेना और सिपाही और भिक्खु नहीं भगते, वो वहीं डटे रहते हैं, जो होगा देखा जाएगा, इसलिए वो जीतते हैं। तो यहाँ जितने भी लोग आ रहे हैं, समझ आ रहे हैं, वो ये मान के चलें कि उनको डिसिप्लिन होना है।
उनको धम्म से सीखना है, उनको बुद्ध से सीखना है, उनको अपने बाप दादाओं से सीखना है, अपने दादा परदादा, दादा दादी और नाना नानी से सीखना है। और ये डिसिप्लिन थोड़ा सा कठिन होता है क्योंकि 400-500 साल से आपने डिसिप्लिन सीखा नहीं है, इसलिए सीखना पड़ेगा। और अगर आप इसको सीखेंगे नहीं तो आप मारे जाएँगे, क्योंकि बिना इसके बाद बनेगी नहीं। भीड़ से आपकी काया पलट नहीं होने वाली है। भीड़ आपको मरवा देगी, भीड़ आपको हरवा देगी, भीड़ आपको कहीं का नहीं छोड़ेगी, क्योंकि भीड़ का कोई सिस्टम नहीं होता, भीड़ का कोई तंत्र नहीं होता, भीड़ का कोई लगाम नहीं होती, भीड़ पर कोई कमांड नहीं होती और भीड़ को कोई पूछता नहीं है। भीड़ तो भीड़ होती है, आज इधर कल उधर। इसलिए सभी लोग जितने भी हैं वो समण संघ के इन नियमों को अधिक से अधिक पालन करें, पूरा पालन करें। अभी थोड़े थोड़े नियम आ रहे हैं, उसके बाद और भी नियम आएँगे। जैसे जैसे नियम आते जाएँगे, जैसे जैसे जरूरत पड़ती जाएगी, वैसे वैसे संघ उन नियमों को बनाता जाएगा। नियम पास होंगे तभी आएँगे, संघ पास करेगा तभी आएँगे, तभी हमारी बात बनेगी। इसलिए जिद्द हमारी है जुड़ने की, जिद्द हमारी है जोड़ने की। जुड़ेंगे तो जीतेंगे, और जुड़ेंगे जीतेंगे तभी जब हम डिसिप्लिन में रहेंगे। और डिसिप्लिन में रहना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर हम अनुशासन में नहीं रहे, अगर हम एक नियम में नहीं बंधे, तो फिर हमको कोई और बांध के ले जीते जाएगा। जो हालत हमारी आज हो रही है वो इसलिए हो रही है क्योंकि संघ टूट गया, और संघ इसलिए टूटा क्योंकि संघ में नियम के अलावा कुछ होता नहीं। नियम टूट गए और नियम टूटने से सब चीजें हमारी बिखर गई। इसलिए नियमों पे मजबूती से चलना है तो संघ ऑटोमेटिक बहुत मजबूत होगा, और सब कुछ ठीक रहा तो बहुत जल्दी हम वो अपना चमक, वो ग्लोरी वापस ले लेंगे जो बाबा साहब ने हमारे लिए लिखी है, जो बुद्ध के समय हमारी थी, जो अशोक के समय हमारी थी, जो आज भी हमारे माथे पर है, जो आज भी हमारा एक गरीब मजदूर है। आपने देखा होगा कि वो भूखा रह लेगा मगर झुकता नहीं है। उसका जो स्वाभिमान है बड़ा ऊँचा होता है। मैंने बहुत बार चेक किया है कि हमारे आदमियों का स्वाभिमान बहुत ऊँचा होता है। गरीब होते हैं, कमजोर होते हैं, मगर स्वाभिमान ऊँचा होता है। इस स्वाभिमान को बनाने का, मेंटेन करने का जो पुराना तरीका है वो वही है कि हमको इकट्ठा होना है, नियम पे चलना है, जुड़ना है, जोड़ना है, जुड़े रहना है। और जीजा की तरह रूठना नहीं है भाई, ये रूठना मनाने का काम बंद कर दो, क्योंकि अगर रूठने मनाते रहे तो कोई हमें मार के चला जाएगा और हम रूठे रूठे रह जाएँगे, कुछ नहीं होगा। इसलिए हमको बहुत तेजी से जुड़ना है और जुड़ना है, और जब तक हम जुड़ेंगे नहीं तब तक हम रुकेंगे नहीं, चाहे कुछ भी हो जाए। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sādhu, sādhu, sādhu.